गुरू बारकु जिलास्पताल सहिच जनपत के 326 केंडरों पर कुल 41,594 लोगों को कोविट का टीका करण किया गया जिसके संबंद में सेमो डॉक्टर आशीतोष कुमार दूबे ने बताए कि कोविट टीका करण में बच्चों में उस्साह देखने को मिल रहा है तथा डिस्टेंसिंग का पालन करें और अपने आपको सेनिटाइज करते रहें और जो लोग कोविट का टीका लगवारे से वन्चित रह गये हैं वो आपने नजदीगे सरकारी इस्पताल या जिलास्पताल जाकर टीका करण करा ले इस समंद में गुर्यपुर निए से बात करते वे सेमर डॉक्टर आशित उसक्मार दूबे ने कहा अज़ जगों पर जो टीका करण का कारी कम चल रहा है और हम लोगों ने आज अपना लच्छ ने धारित किया है कि कम से कम 40,000 लोग को परेशिमेट करेंगे और 15 से 18 साल के बच्चों में कभी 20,000 लोगों को हम टीका करण कराएंगे जनता से मैं सिर्फ यह ओंगा कि कोबिक के केसेज बढ़ रहे हैं 115 केसेज अपने यहां गोरफपुर में निकल चुके हैं मेरी सबसे अपील यही है कि सब लोग मास्क लगाएं सोसल डिस्टंसिंग का पालन करें अपने को सेनिटाइज करें और जो लोग टीका करन कराने से बंचित रह गए हैं वो यथा सीख टीका खुद लगवाएं और दूशों को भी लगवाने के लिए प्रेजित करें अभी बच्चों में काफी ज़्यादा उत्सा है बच्चे बच्चरतर के हिसा ले रहे हैं और इससे हम बड़े लोगों को और उमदराज लोगों को सीख लेनी चाहिए बच्चों के साफ को देख लेख लेख लेख